नमस्कार, One India Hindi में आपका स्वागत है लक्ष दीवप सरकार के जरीए लाए गए इन सुधारों को वापस लेने की मांग को लेकर केरल की विधान सभा में एक प्रस्ताव पास किया गया इस प्रस्ताव में इन सुधारों को लेकर नराजगी जाहिर करने वाले लक्ष दीवप के लोगों को लेकर एक जुटता का बादा किया गया है केरल के सीम पिन राई विजियन ने सोंबार को इस प्रस्ताओ को पेश किया जिसमें मांग की गई है कि दीव के लोगों की चिंताओं को तुरंट खल किया जाए प्रस्ताओं में लक्ष दीव के प्रशाशक प्रफुल पटेल के जरीय पास किये गए विवादा इस पद सुधारों को वापस लेने की मांग की गई है इसके साथ साथ प्रस्ताओं में केंद्र से लक्ष दीप के प्रशाशक को वापस बुलाने और इस मामले में तुरंत दखल देने की मांग की है आपको बता दे कि लक्ष दीप के लोग नैनियम कानूनों खास्तोर से आस्तामाजी गतिविधी विनी यमन विधियक 2021 या गुंडा अधिनियम का लगतार विरोध कर रहे हैं आलोचको को कहना है कि ये नियम गैर जरूरी है क्योंकि दीप पर अपराद दर पहले से ही बहुत कम है दर असल लक्ष दीप सरकार ने सिक्षा, सुवास्ते, देखभाल, क्रिश्वी, पसुपालन और मतस्ते पालन के संबंध में निर्वाचित जिला पंचायत के स्थानिय प्रशाष्निक शक्तियों का नियंतरन भी अपने हाथ में ले लिया है सरकार ने दीप में शराप की बिक्री को मनजूरी देती है और बीफ पर बैन लगा दिया है इसके अलावा अंगनवाडी बच्चों के में न्यू से नॉन वेच को भी हटा दिया है दरसल लक्ष दीप एक मुस्लिम बहुल इलाका है और इसलिए यहां शराप की बिक्री पर पाबंदी थी पिछले हफ़ते लक्ष दीप के सांसद और रास्टरवादी कॉंग्रेस पार्टी के नेता मोहमद फैजल कॉंग्रेस विधायक, शफी, परंबिल, सीपी, आईयम, माक्सवादी नेताओं समेत कई नेताओं ने केंद्र और इस्थानिये प्रशासन से जनता की मांगो पर ध्यान देने और नए सुधारों को वापस लेने का अहवान किया फिलहाल इस नहीं देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहे वन इंडिया हिंदी के साथ